Hey guys, welcome to our channel still learning. आज की वीडियो के अंदर हम सीखेंगे कि कैसे हम इस तरह का title page अपनी स्लाइड्स के लिए खुद ही powerpoint के ऊपर ड्रॉ कर सकते हैं या फिर इसको डिज़ाइन कर सकते हैं। तो अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, kindly go and subscribe it, ताकि आप हमारी दूसरी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को भी इंजॉय कर सकें। तो गाइस, बगैर कोई टाइम ज़ाया किए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम अपने powerpoint को खोल लेते हैं और इसको हम अपने सामने रख लेते हैं ताकि हम इसका कंपैरिजन करते रहें बार बार अपने उस डिज़ाइन के साथ जो हम अभी ड्रॉ कर रहे हैं। तो अब ये हमारे सामने स्लाइड आ गई है। सबसे पहले आपने ब्लैंक स्लाइड ओपन कर लेनी है, फिर उसके बाद आपने इसके ऊपर आके डबल क्लिक करना है। जैसे आप डबल क्लिक करेंगे आपके सामने ये बॉक्स खुल जाएगा। यहाँ से आपने ऑप्शन चूज़ करनी है फॉर्मेट बैकग्राउंड की। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये देख सकते हैं कि ये टैब साइड पे ओपन हो जाएगा। इसके अंदर जाके आपने ग्रेडियंट फिल को चूज़ करना है। यहाँ ये मैंने पहले से कलर चूज़ किए हुए हैं, इसलिए ये कलर उसने वही वाले पिक कर लिए हैं। आप इसको चेंज भी कर लेते हैं जिस तरह से अभी हम चेंज करने लगे हैं। ये मैंने पहले इसको चूज़ किया है, इस एरो को, और यहाँ कलर्स में जाके मैंने ये पर्पल कलर चूज़ कर लिया। तो आप देख सकते हैं कि ये मेरे पास पर्पल कलर आ गया है। अब हम इसको बढ़ा भी सकते हैं और इसको काम भी कर सकते हैं। तो आपको जिस तरीके से ज़्यादा बेटर लग रहा है आप उस तरीके से इसको रख सकते हैं। मुझे ये इस तरीके से ज़्यादा अच्छा लग रहा है तो मैंने इसको इस तरीके से रख लिया। अब ये हमारा, आप देख रहे हैं कि ये वाला बैकग्राउंड जो सा है हमारा ये बन गया है। अब हम चलते हैं अपने मेन स्टेप की तरफ, जो है ये शेप क्रिएट करना और इसके अंदर इमेज पुट करना। उसके लिए आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने जाना है इंसर्ट के अंदर। इंसर्ट के अंदर जाके आपने शेप्स को चूज़ कर लेना है। शेप्स के अंदर जाके आपने डायरेक्ट रेक्टेंगल की शेप को चूज़ करना है और पूरे साइज़ का एक रेक्टेंगल बना लेना है। ना ज़्यादा ये मोटा हो ना ज़्यादा ये पतला हो। ये इस तरीके का हमने रेक्टेंगल ड्रॉ कर लिया। अब हमने इस चीज़ को मेक श्योर कर लेना है कि इसकी जो आउटलाइन है वो नो आउटलाइन हो। हमने जितनी भी शेप्स बनानी है हमने इस चीज़ को मेक श्योर करना है कि उसकी आउटलाइन जो है वो नो आउटलाइन हो। तो अब हम दोबारा इंसर्ट पे आते हैं और इंसर्ट पे आके अब हमने एक राइट ट्रायंगल वाली शेप को चूज़ कर लेना है और हमने इसको ड्रॉ कर लेना है ऊपर से एंड तक। अब आपने इसकी भी जो सी विड्थ वगैरह है उसका ध्यान रखना है। आप अपनी शेप के लिहाज से इसकी विड्थ रख सकते हैं, लेकिन मेरा सजेशन ये है कि इसको आप पतला ही रखें ताकि इसकी जो स्लोप है वो काफ़ी खूबसूरत वे में आए। अब जैसे ये बन गई है, हम इसकी आउटलाइन को कर लेते हैं नो आउटलाइन और इसको हम ये शेप फॉर्मेट के अंदर हमारे पास आ रहा होगा रोटेशन की ऑप्शन कि हम इसको रोटेट कर सकते हैं। इसको हम कर लेते हैं फ्लिप हॉरिजॉन्टल। जैसे मैंने इसको फ्लिप हॉरिजॉन्टल कर लिया तो आप देख सकते हैं कि ये फ्लिप हो गया है। अब हम इसको इसके साथ अटैच कर लेते हैं। अब हम अगली ये वाली शेप बनाना चाह रहे हैं, ये इस तरीके से, ये जो नीचे जा रही है, हम इसको ये शेप देना चाह रहे हैं। इसके लिए अब हमने ये करना है कि जो हमने ट्रायंगल ड्रॉ किया है पहले, हम उसकी डुप्लीकेट बना लेंगे। डुप्लीकेट बनाने के लिए आपने अपने लैपटॉप के ऊपर कंट्रोल और डी की कीज़ को एक साथ प्रेस करना है। ये देखें, जैसे ही मैंने कंट्रोल और डी की की को एक साथ प्रेस किया है तो ये इसका डुप्लीकेट बन गया है। अगर आप मैकबुक यूज़ कर रहे हैं तो आप कमांड और डी की की को एक साथ प्रेस करें तो ये आपका डुप्लीकेट बन जाएगा। अब डुप्लीकेट बनाने के बाद अब हमने इसकी रोटेशन इस तरीके से करनी है कि ये इस तरह से स्लोप बन जाए। उसके लिए आपने शेप के ऊपर क्लिक करना है, शेप फॉर्मेट के अंदर जाके, शेप फॉर्मेट के ऊपर जाके यहाँ रोटेशन की ऑप्शन आ रही होगी, उसके ऊपर क्लिक कर देना है। सबसे पहले आपने करना है इसको फ्लिप वर्टिकली। ये देखें, ये वर्टिकली फ्लिप हो गई है। फिर उसके बाद आपने दोबारा इसके अंदर जाके इसको करना है फ्लिप हॉरिजॉन्टल। जैसे ही आपने इसको हॉरिजॉन्टल किया तो आप देख सकते हैं कि ये हमारी शेप जो है वो कंप्लीट हो गई है। अब आप एक चीज़ देखें कि हमारी ये शेप बन गई है, लेकिन ये शेप हमारी डिफरेंट पार्ट्स में बनी है। तो अब हम ऐसा क्या करेंगे, इसको हम कंबाइन कर दें। उसके लिए हमने सिंपल क्या करना है, एक शेप के ऊपर शेप को चूज़ कर लेना है, जिस तरीके से मैंने इसको सिलेक्ट किया हुआ है, और आपने अपने कीबोर्ड के ऊपर शिफ्ट की की को प्रेस करके रखना है। जैसे ही आप प्रेस करके रखेंगे, आपने आके दूसरी शेप के ऊपर क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं कि ये दोनों शेप्स एक साथ चूज़ हो गई हैं। सेम वे में आपने आके अपनी ये तीसरी शेप को भी चूज़ कर लेना है। ये आप देख सकते हैं कि इस वे में मैंने अपनी तीनों शेप्स एक साथ चूज़ कर ली हैं। और यहाँ शेप फॉर्मेट के अंदर हमारे पास एक आ रही होगी मर्ज की ऑप्शन। ये देखें मर्ज शेप्स, इधर आके आपने यूनियन के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही मैंने यूनियन के ऑप्शन के ऊपर क्लिक किया तो आप देख सकते हैं कि ये एक ही शेप बन गई है। अब हमने क्या करना है, हमारा ये वाला पार्ट कंप्लीट हो गया। अब हमने इस शेप के छोटे-छोटे पार्ट्स बना के ये स्ट्रिप्स बनानी है। आइए देखते हैं वो कैसे। सबसे पहले आपने अब ये करना है कि आपने इसको डुप्लीकेट कर लेना है कंट्रोल डी प्रेस करके। आपने इसकी टोटल बनानी है तीन कॉपीज़। हम इसका कलर बदल लेते हैं ताकि हमें कॉपीज़ के दरमियान में गैप फील होता रहे कि ये दूसरी शेप है। अब हम इसका भी कलर बदल देते हैं।
ये देखें, ये मैंने शेप्स की, शेप्स के कलर बदल दिए। अब आपने ये करना है कि जिस साइज़ का आपको चाहिए, फॉर एग्जांपल मुझे ये ग्रीन वाला साइज़ जो है, इस साइज़ का मुझे ये स्ट्रिप चाहिए, ये ग्रीन वाला पार्ट, आपने उसको उसके ऊपर एडजस्ट कर लेना जो भी आपको साइज़ वगैरह चाहिए। मुझे ये चाहिए तो मैंने इसके ऊपर इसको क्लिक करके पहले ग्रीन वाले को चूज़ किया, फिर उसके बाद शिफ्ट दबा के ऑरेंज वाले को चूज़ किया। तो यहाँ हमारे पास मर्ज की ऑप्शन आ रही है, हमने इसको कर देना है सब्ट्रैक्ट। जैसे ही मैंने इसको सब्ट्रैक्ट किया तो आप देख सकते हैं कि मेरे पास ये ग्रीन वाला पार्ट रह गया। अब ये जो शेप मैंने बनाई है ये इसकी ये वाली शेप है। अब ये हमारे पास ग्रीन शेप आ गई है। अब हमने इसके दूसरे पार्ट्स को ड्रॉ करना है, जैसे कि ये और ये वाले पार्ट्स। अब उसके लिए हम सिंपल क्या करेंगे, हम यही वाला स्टेप दोबारा रिपीट करेंगे। हम इसके दो डुप्लीकेट्स बना लेंगे और उन दोनों का हम कलर बदल देंगे। एक का कलर हम यहाँ से उठा लेते हैं, कोई भी ये ऑरेंज उठा लेते हैं और ये इसका हम ये येलो उठा लेते हैं, ठीक है। अब हम इसके ऊपर लेकर आके ये ऑरेंज येलो वाला इसके ऊपर आ रहा है तो हम इसको रख लेते हैं, ठीक है। और ये ऑरेंज वाला पार्ट, मुझे अब ये ऑरेंज वाला पार्ट रखना है तो मैंने इस हिसाब से इस शेप को एडजस्ट कर लिया। तो मैंने एक मिनट इसको हिला के ये ये चीज़ मुझे चाहिए। तो अब हमने सिंपली आके सबसे पहले जो सा पार्ट हमें चाहिए हमने उसको चूज़ करना है, फिर उसके बाद हमने शिफ्ट की की को दबाना है और फिर ऊपर वाले पार्ट को चूज़ कर लेना है। तो यहाँ हमारी ये जो सी ऑप्शन थी मर्ज की, ये डिसेबल हुई हुई थी, तो ये अब हमारे पास अवेलेबल आ गई है। सिंपल हमने यहाँ जाके इसको सब्ट्रैक्ट कर दिया, तो आप देख सकते हैं कि ये हमारे पास ये शेप आ गई है। सेम वे में अब हम बाकी शेप्स भी जल्दी से बना लेते हैं ताकि हम अपनी बाकी डिज़ाइनिंग की तरफ आ सकें। सेम वे में हम इसको दोबारा डुप्लीकेट करेंगे दो बार, ये देखें। या फिर हम ऐसा भी कर सकते हैं कि हम एक बार इसको डुप्लीकेट करते हैं और हम सिंपल यहाँ ऊपर से रेक्टेंगल ड्रॉ कर लेते हैं। अब रेक्टेंगल हम इस शेप का रख लेते हैं और इसका हम कलर बदल देते हैं, इसको हम येलो कर देते हैं। अब मैंने ये ऑरेंज वाला पार्ट रखना है ये वाली चीज़ बनाने के लिए, ये ये अब मैंने ऑरेंज वाला पार्ट रखना है तो सिंपल मैंने ऑरेंज वाले पार्ट को पहले चूज़ किया और फिर उसके बाद ये रेक्टेंगल को चूज़ किया और यहाँ हम शेप फॉर्मेट के अंदर गए और यहाँ से हमने जाके इसको सब्ट्रैक्ट कर दिया। अब हम सेम वे में ये छोटी वाली जो सी शेप्स हैं, ये एक और छोटी वाली शेप हमारी आ रही है और एक ये और ये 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 हमने सेम ही रखनी है, ये सिर्फ हमने अब बनानी है। सेम वे में आके हम दोबारा इसके डुप्लीकेट्स बना लेते हैं। दो बार डुप्लीकेट्स बनाए हमने। अपनी शेप्स जो सी हैं, जो सी बनती जाएंगी उनको हमने साइड पे करते जाना है, बाकी हमने सारा काम डुप्लीकेट्स के ऊपर ही करना है। हम इसको इस तरीके से रख लेते हैं, इसका कलर हम बदल लेते हैं, इसको हम येलो कर लेते हैं। तो अब हमें जितना ये शेप रखनी है हम उतना चूज़ कर लेते हैं। ये शेप मुझे फॉर एग्ज़ाम्पल के इसको डिलीट और इंसर्ट, यहाँ से हम इसको रेक्टेंगल की शेप ही ले लेते हैं, वो ज़्यादा इजी रहता है। ये रेक्टेंगल हमने ड्रॉ कर दिया। अब मुझे ये शेप येलो वाली जितनी चाहिए हम उतना रेक्टेंगल को एडजस्ट कर लेंगे। सबसे पहले जो सी शेप हमें चाहिए होती है हम उसको चूज़ करते हैं, फिर उसके बाद शिफ्ट दबा के इसको चूज़ करते हैं और मर्ज में आके हम सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। सेम वे में दोबारा हम छोटी वाली शेप्स भी एक ही बारी में बना लेते हैं। इसको हमने इधर रख देते हैं, हमारी शेप तैयार हो गई हुई है। अब हम इसकी शेप्स को दोबारा बनाने के लिए एक रेक्टेंगल शेप ले लेते हैं। ये हमारे पास रेक्टेंगल आ गया। अब हमने ये येलो वाला पार्ट इतना पार्ट रखना है, यहाँ फिर हम इसको थोड़ा सा और बड़ा कर लेते हैं, इतना पार्ट रखना है। अब शिफ्ट दबा के सेम वे में हमने इसको चूज़ किया और यहाँ से हमने आके सब्ट्रैक्ट। अब हम इसके डुप्लीकेट करते जाते हैं तीन बार, या फिर आप जितनी बार भी रखना चाह रहे हैं, आप जितनी मर्ज़ी शेप्स बना सकते हैं। इस चीज़ में कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आपने इतनी ही शेप्स बनानी है। अब आप देख रहे हैं कि ये हमारी सारी शेप्स यहाँ आ गई हुई हैं, ये शेप्स हमारी क्रिएट हो गई हुई हैं। अब हम क्या करते हैं, अब हम सबसे पहले अपनी इमेज को इंसर्ट कर लेते हैं इसके अंदर। इन सबको हम साइड पे कर लेते हैं ताकि हमें पता चल जाए कि हमने कौन सी इमेज किस तरीके से इंसर्ट करनी है। अब हम चलते हैं गूगल की तरफ। ये मैंने एक बिल्डिंग की इमेज निकाली हुई है, आप भी कोई भी इमेज चूज़ कर सकते हैं गूगल से, या फिर अगर आपके पास कोई ओरिजिनल इमेज है आपकी अपनी फर्म वगैरह की तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ से आके मैंने गूगल से इमेज को कर लिया कॉपी और यहाँ आके इसके ऊपर मैंने किया डबल क्लिक और दोबारा हम गए फॉर्मेट शेप के अंदर। अब आप ये फिल के अंदर देख रहे हैं कि यहाँ सॉलिड कलर फिल होया, मैंने इसको सॉलिड कलर नहीं करना, मैंने यहाँ पिक्चर्स ऐड करनी है। तो यहाँ मैंने ये पिक्चर वाली ऑप्शन के ऊपर कर दिया और यहाँ आके मैंने क्लिप बोर्ड भी कर दिया क्योंकि मैंने ये इमेज पहले से कॉपी कर ली हुई है। तो ये मैंने इसको ऐसे कर लिया। अब आप देख रहे हैं कि ये हमारी इमेज जो सी ये रोटेट हुई हुई है। ये रोटेट इसलिए हुई हुई है क्योंकि यहाँ नीचे रोटेट की ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक टिक होया हुआ है। हम इसको हटा देते हैं तो आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल सही एडजस्ट हो गई है।
और अगर आपने थोड़ी बहुत चेंजेस वगैरह करनी है तो उसके लिए आप यहाँ से इसके साइज़ को आगे पीछे कर सकते हैं। जिस तरीके से भी आप जो सा पार्ट आप पिक्चर का ज़्यादा प्रोमिनेंट करना चाह रहे हो आप उसको ऐड कर दो। तो ये इस वे में हमारी इमेज हो गई है ऐड। और अब हम इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं। ये ये हमारी इमेज एडजस्ट हो गई। और अब हम इसके ऊपर शेप्स लेकर आते हैं। इस शेप के लिए यहाँ आप देख सकते हैं कि मैंने यही वाला शेड, ये जो मैंने ग्रेडियंट में कलर चूज़ किया था उसी का शेड मैंने इधर इंसर्ट किया। तो हम ये चीज़ यहाँ सेम करते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा इफेक्ट देता है। आप कोई और कलर भी कर सकते हैं अगर आपको वो ज़्यादा अच्छा लग रहा है। ये मैंने इसके अंदर फिल कर दिया और यहाँ हमारे पास एक ऑप्शन आ रही है ट्रांसपेरेंट की, तो इसको हमने ट्रांसपेरेंट करना शुरू कर दिया। आपने उतना ट्रांसपेरेंट करना है जितना आपको अच्छा लगता है। मुझे ये इतना अच्छा लग रहा है तो मैंने इसको इतना ट्रांसपेरेंट कर लिया। अब हम बाकी सारी शेप्स को अरेंज करना शुरू करते हैं और इसके कलर चूज़ करना शुरू कर देते हैं। ये एक शेप हमने इधर ही रखनी है, हम इसको कर इसको हम येलो ही रहने देते हैं और इसको हम कर देते हैं ये ऑरेंज। ये देखिए मैंने ये शेप इस तरीके से यहाँ रख दिया है। और फिर उसके बाद ये एक शेप हमारी इधर है। ये शेप्स की जो सी सेटिंग है ये आप बदल सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि ये सेटिंग आप इसी वे में करें, इसको आप बदल भी सकते हैं। हम इसको ऐसा करते हैं कि इसको थोड़ा सा इस साइड के ऊपर लेकर आते हैं क्योंकि वहाँ हमारे पास कम जगह रह जाएगी हमारे टेक्स्ट के लिए। ये इमेज को भी उठा के हम इधर ले आते हैं, इसको फिट कर लेते हैं, इसको भी हम पूरा फिट कर लेते हैं। ये देखें, और हम इसको इधर इधर ले आते हैं। ये ऑरेंज जोन सी है, हम इसको इधर ले आते हैं और ये ये देखें, ये इसका कलर हम बदल लेंगे। अभी हम सिर्फ इसको अरेंज कर रहे हैं। तो ये देखें, ये ये हमारी शेप बन गई है। अब हम इसके कलर्स को अपने अकॉर्डिंग बदल सकते हैं, कोई भी रैंडम कलर रख सकते हैं। अभी मैंने कोई भी रैंडम कलर चूज़ कर लिया है और इसके ऊपर रखना शुरू कर दिया क्योंकि अभी मेरे पास कंट्रास्टिंग का टाइम नहीं है इतना। ये देखें, आप इस तरीके से कोई भी कलर चूज़ कर सकते हैं जो आपको अच्छा लग रहा है। ये मैरून रख लेते हैं।
अगर आपने कलर को थोड़ा सा शेड वगैरह बदलना है उसके बारे में भी मैं आपको थोड़ा बहुत बता दूं। यहाँ आप मोर फिल कलर्स के अंदर आएँ और यहाँ से आप देख सकते हैं कि हम इसके शे, शेड को लाइट कर सकते हैं, डार्क कर सकते हैं। ये मैंने थोड़ा सा डार्क सी लुक देनी है तो मैंने इसको डार्क कर लिया। तो ये देख सकते हैं कि यहाँ ये कलर इस तरीके से हो गया। तो अब ये देखें ये हमारी शेप जो सी है एग्जैक्ट वैसी बन गई है। कंट्रास्टिंग हो सकता है कि थोड़ी बहुत वैसी ना हुई हो, वो आप अपनी मर्ज़ी की कर सकते हैं। ये मैंने अभी रैंडमली की है। फिर उसके बाद बारी आती है टेक्स्ट की। टेक्स्ट के लिए हम सीधा जाएंगे, यहाँ से टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट करेंगे ये इस वे में, और यहाँ हम अपना टाइप करना शुरू कर देते हैं। टाइटल के लिए ये बेस्ट है कि आप सारा कुछ कैपिटल रखें, ऐड योर, और हम अब इसके फ़ॉन्ट को चूज़ कर लेते हैं। फ़ॉन्ट जो सा बेस्ट रहे रहता है वो है ये सेंचुरी गोथिक। ये काफ़ी ज़्यादा प्रोफेशनल सी लुक देता है ये। अब हम इसका कलर कोई भी रख लेते हैं जो हमें अच्छा लग रहा है। इसके कलर को हम चूज़ कर लेते हैं, पहले इसको एडजस्ट कर लेते हैं और यहाँ से हम इसके कलर को चूज़ कर लेते हैं और इसके साइज़ को भी हम बड़ा कर लेते हैं। ये देखें ये इस वे में हमने कर दिया। फिर दोबारा हम यहाँ से जाके इंसर्ट करते हैं टेक्स्ट बॉक्स और यहाँ से हम आके टाइटल हेयर लिख लेते हैं और इसको अब हम एडजस्ट करना शुरू कर देते हैं। पहले हम इसका कलर जो सा है इसको हम ये कर लेते हैं और इसके साइज़ को हम इंक्रीज़ कर लेते हैं, ऊपर वाले से इंक्रीज़ करना है और हम इसको बोल्ड कर लेते हैं। ये देखें ये इस तरीके से। अब हम यहीं से सारा अपना टेक्स्ट जो सा है वो चूज़ कर लेते हैं। यहाँ आप अपनी मर्ज़ी का टेक्स्ट जो सा है उसको प्लेस कर सकती हैं। ये देखें यहाँ फिर हम इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं ताकि हमारा टेक्स्ट को कोई मसला ना हो।
ये देखें, ये हमारा टेक्स्ट हो गया ये। तो ये अब हमारी स्लाइड जो सी है वो बन गई है। आप इसके एडजस्टमेंट्स वगैरह साथ साथ कर सकते हैं। अगर आप इसको थोड़ा सा पतला भी करना चाह रहे हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। तो गाइज़ ये थी आज की वीडियो। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई है kindly go and subscribe our channel and like our video. इंशाल्लाह मुलाकात होगी अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।